बाड़ पीड़े तो ग्राम सिलपरी थहसिल बैराट के ग्रामीन कलिक्ट्रेट पहुंचे और बोले कि साहब हमें सिलपरी को छोड़ कर निवास पुर पर हैनी के अनुद्ट्रेट में 100 परिवारो की व्यक्ति पहुंचे जिन्होंने कलिक्ट्रेट में गुखा लगाते कहा कि हम सभी मज़ूर व्यक्ति हैं हमारे गाह में दोनों और से नदी निकली हैं सिभीशन बरसात में हमारा पूरा गाह बह गया है और हमारे खाने पीने की चीज़ें भी उपलब्द नहीं है प्रशासन के द्वारा कोई मदद नहीं की गई है इसलिए आफ गाव छोड़ पूरा घर नस्टो गया अनाजन नस्टो गया सब खिति बारी विविश्टोगी हम को रहने के लिए जयंद दी जाए और हमारी विबस्ता की जाए बोनस्ट हो गई बिलकुल भी नहीं है कुछ भी नहीं है और अभी तो कोई कुछ नहीं है कोई सामान नहीं है बिलकुल नहीं जरूर है कि कट्टे जरूर एक-एक दिये हैं कि दस अनाज के दस परवार के लिए दस ब्रक्ति हैं उसके लिए एक कट्टा और एक है उसको कुछ भी नहीं दो हैं उसको कुछ भी नहीं बनवारी सिलपरी से कर्क्राइब आएं कि में पानी बल गया अनाज गल गया और केती बार नश्ट हो गया इस अब बहुत जैना हुगा अब बुटी केती में यह दाना नहीं है बिल्कुली कि अब परवार कम दें हो माने सो परवार है नाव पूर अगा अब आपको एक एक कट्टा मिला ग्योंगा पचास किलो बाला बस और कुछ नहीं मिला पटवारी आया था बेसी और गुमकर चला गया हम अपने लाग लिए हम जी आये कि हमें अपनी कालोनी के लिए आये और कुछ हमें दिलाया जाए